दोस्तों, मुझे ऐसा लगता है कि अभी भी मेरे हिसाब से हजारों नहीं लाखों की संख्या में ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जिनका आरओ का फॉर्म नहीं भर पा रहा है, क्योंकि ओटीआर की वेबसाइट जो है वो उसका सर्वर बिजी चल रहा है। तो आप लोग एक बार कमेंट करके बताओ कि किसका किसका ओटीआर का फॉर्म अभी भी नहीं भर पा रहा है या फिर आरओ का फॉर्म कंप्लीट नहीं हो पा रहा है, तो एक आइडिया लग जाएगा। दोस्तों, जिस तरीके से सर्वर बिजी चल रहा है, आयोग की बहुत बड़ी नाकामी भी सामने आई है कि जब ओटीआर, जब डायरेक्ट हम आरओ का फॉर्म भरते थे, उससे पहले अब एक और चीज़ ला दी, ओटीआर भरो, उसके बाद में फिर आरओ का फॉर्म भरो, सर्वर चल नहीं रहा है। तो ये सब आयोग की एक नाकामी भी दर्शाता है। उनको पहले अपना सर्वर अच्छा करना चाहिए था, फिर उन्हें ये सब फॉर्म भरने को स्टार्ट करना चाहिए था। जिस हिसाब से स्टूडेंट्स जो है लाखों की संख्या में फॉर्म नहीं भर पाए हैं, मुझे पूरी उम्मीद है कि लास्ट डेट जो है बढ़ाई जाएगी। आप देख लीजिएगा, क्योंकि अभी लाखों ऐसे बच्चे जिनका फॉर्म भर ही नहीं पाया है, और इन सभी बच्चों के लिए जो लास्ट डेट है वो एक्सटेंड होना चाहिए। इस बारे में आप लोग क्या सोचते हैं वो लोग कमेंट करके बताइए। इसके अलावा ये तो फॉर्म भरने को लेकर रहा, इसके अलावा एक चीज़ और है जिस पर किसी का ध्यान नहीं जा रहा कि टाइम कितना वेस्ट हो रहा है। जो बच्चे पिछले एक महीने से लगे हैं फॉर्म भरने के लिए, समझो वो पढ़ाई तो कर ही नहीं पा रहे हैं, क्योंकि उनके मन में डाउट है कि अगर मेरा फॉर्म ही नहीं भर पाया तो हम पढ़ाई करके कर भी क्या लेंगे, और समय बिल्कुल कम है। जैसा कि एक्सपेक्टेड है कि फरवरी के महीने में इसका एग्ज़ाम होना है, तो कम से कम एक महीना तो बर्बाद हो गया फॉर्म भरने में। अब जो पढ़ेगा तो किस तरीके से पढ़ पाएगा? तो यहाँ पर बहुत बड़ा लॉस हो रहा है। आयोग जिस तरीके से काम कर रहा है, वाकई इसको देखने की ज़रूरत है, क्योंकि ऐसा सिस्टम रहेगा तो महीनों बर्बाद हो जाएंगे फॉर्म भरने में, और इसी तरीके से पढ़ाई भी डिस्टर्ब होती रहेगी। बाकी आप लोग इस बारे में क्या सोचते हैं वो वो चीज़ भी लिखकर बताना। इसके अलावा जब आरओ की तैयारी के लिए शुरुआत करना तो सबसे पहले ये मत करना कि सिलेबस पूरा करने लग जाओ। कम से कम पाँच साल के यूपी पीसीएस के पेपर अपने टेबल पर रखना और ये देखना कि क्या चीज़ें एग्जाम में पूछी जाती है, उस हिसाब से दिमाग लगा के पढ़ोगे तो सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। पिछले साल का पेपर एनालिसिस मैं आपको बता रहा हूँ, केवल पांच सब्जेक्ट भी अच्छे से कर लोगे तो भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। कौन कौन सी पांच चीज़ें कर लो? करंट अफेयर्स कर लो जिसके बत्तीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जियोग्राफी के छब्बीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, साइंस पढ़ लो, साइंस के बीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपका जो हिस्ट्री है, हिस्ट्री से लगभग बीस बाईस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। आपका पॉलिटी है जहाँ से दस से बारह क्वेश्चन पूछे जाते हैं, रीजनिंग के पंद्रह क्वेश्चन फिक्स हैं, आसान लेवल के आते हैं, आराम से पंद्रह के पंद्रह सही किए जा सकते हैं। तो ये पांच चीज़ें भी अगर ढंग से पढ़ लोगे तो भी आपके एग्जाम निकलने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहेंगे।
सारे सब्जेक्ट पढ़ने के चक्कर में आपका एग्ज़ाम खराब होता है। जैसे साइंस में अगर आप देखोगे तो 20 क्वेश्चन पूछे जाते हैं और 20 में से बायोलॉजी के 10 से 11 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 8 से 9 क्वेश्चन आपके फिजिक्स के हो गए, केमिस्ट्री से मुश्किल से एक या दो क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो होशियारी यही कि कि केमिस्ट्री को आप बहुत ज़्यादा ना पढ़ें, छोड़ के भी चले जाओगे तो भी कोई गलत बात नहीं है, क्योंकि पूरा सब्जेक्ट पढ़ोगे और केवल दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो दिमाग लगाओ, ऐसे सब्जेक्टों को छोड़ना ही ज़्यादा अच्छा है। ज्योग्राफी डिटेल से पढ़ो, साइंस अच्छे से पढ़ो, हिस्ट्री अच्छे से पढ़ कर जाओ, करंट अफेयर्स अच्छा सा करिए, करंट अफेयर्स हम आपको डेली बेसिस पर करा ही रहे हैं, तो ये सब चीज़ें भी कर लोगे तो भी आपका एग्ज़ाम निकल जाएगा। इसके अलावा आपको बता दूं कि अगर आप पहली बार में सिलेक्शन चाहते हो तो केवल थ्योरी मत पढ़ते रहना, थ्योरी के साथ साथ में आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते रहना। क्वेश्चन की प्रैक्टिस कहाँ से करनी है? यूपीपीएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको करने हैं, घटना चक्र की बुक से कर सकते हो। हालांकि हमने आपको अपने बैच में आरओ के पाँच साल के क्वेश्चंस करा दिए हैं, यूपीपीसीएस के करा दिए हैं और आपका एनसीईआरटी के स्टैंडर्ड क्वेश्चंस करा दिए, कुछ छोड़ा नहीं है। तो अगर आप बैच में पढ़ना चाहते हो तो वहाँ पर भी आकर आप प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हो गई। बाकी किसी के मन में कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकता है।